दलित और वंचितों के कद्दावर नेता जोगेंद्र नाथ मंडल का जीवन जय भीम जय मीम के नारे की पोल खोलने के लिए काफी है। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के समकक्ष जोगेंद्र नाथ मंडल ने दलित समाज के लिए बहुत कार्य किया, लेकिन वो मुसलमानों को भाई समझने की गलती कर बैठे और जिन्ना के बहकावे में आकर पाकिस्तान चले गए। बंटवारे के बाद पाकिस्तान के पहले श्रम और कानून मंत्री बने जोगेंद्र नाथ मंडल, लेकिन पाकिस्तान बनते ही दलित हिंदुओं पर लगातार अत्याचार और बलात्कार होने लगे। मंडल अपने भ्रमण के दौरान दलित हिंदुओं की दुर्दशा देखकर दुखी तो होते, लेकिन कुछ कर नहीं पाते। 1950 के दंगों में हुए दलित हिंदू जनसंहार ने जोगेंद्र नाथ मंडल को पूरी तरह से तोड़कर रख दिया और अब उन्हें इस्लाम का सच समझ में आ गया। 1950 में लाचार और असहाय मंडल को अपने पद से इस्तीफा देकर भागकर भारत आना पड़ा और 1968 में एक गुमनाम मौत मर गए। काश जोगेंद्र नाथ मंडल ने बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की मुसलमानों के प्रति राय को गंभीरता से लिया होता। बाबा साहब कहते थे, इस्लाम में जिस भाईचारे की बात की गई है वो केवल मुस्लिमों का मुस्लिमों के साथ भाईचारा है। एक सच्चा मुसलमान कभी भी भारत को अपनी मातृभूमि और हिंदू को अपना भाई बंधु नहीं मान सकता। जोगेंद्र नाथ मंडल का जीवन हम सभी के लिए एक सबक है कि हम इतिहास से सीख लें और जय भीम जय मीम के प्रोपेगेंडा में ना फंसें।